200 ग्रैम्स पनीर में एक स्पून मैदा, एक स्पून कॉर्ण फ्लार, थोड़ी सी रेड चिली पाउडर और नमक डाल करके अच्छे से मिक्स कर लें. फिर इस मिक्स को पैन में फ्राई कर लें, जब वो रेड हो जाए तो उसे निकाल दें. फिर सॉस बनाने के लिए हमें चाहिए प्यास, शिमला मिर्च और लेसन. सबसे पहले लेसन डाले और प्यास डाले और उन्हें फ्राई करें, फिर शिमला मिर्च डाल दें. सॉस में हम चाहिए सोया सॉस, चिली सॉस और पिछकू और उन तीनों को मिक्स करके पैन में फ्राइ कर ले फिर थोड़ा सा नमक डाल दे कॉर्ण फ्रार मिक्स को डाल करके अच्छे से पकने दे और हमारे फ्राइड पनीर स्प्रिंग अनियन के साथ डाल दे इनको अच्छे से मिक्स कर ले और 5 तू 10 मिनिट्स तक पका ले तैयार है हमारा रेस्ट्रो स्टाइल चिली पनीर